Hi everyone, welcome to Shweta classes. जो आज हम लोग एक नॉर्मल सा टॉपिक लेकर के आए हैं, ठीक है, जिसने भी शिक्षक भर्ती को लेकर के इंतज़ार कर रहे हैं लगभग पिछले पाँच छः सात सालों से, उन लोगों के साथ, उन लोगों को ये चीज़ें ज़्यादा क्लियरली समझ में आएंगी। जो तो अभी नए नए बच्चे हैं, जिन्होंने अभी नया नया अपना बी एड या बी टी सी कंप्लीट कर किया हुआ है, शायद उनके लिए ये चीज़ें इतनी ज़्यादा इफेक्टफुल ना रहें, बट जो पुराने बच्चे हैं उनको ये चीज़ें कहीं ना कहीं फील होती हैं, ठीक है, कि आपका पुलिस भर्ती की परीक्षा हुई, परीक्षा आपकी रद्द हो गई, आपको छः माह के अंदर दोबारा से पेपर देखने को मिल जाएगा, ठीक है। सीटेट के साथ भी तो यही निकला था कि आपका पेपर लीक हुआ है, तब सीबीएसई ने साफ कह दिया कि ऐसा कुछ भी नहीं है, चलो ठीक है। सीटेट साल में आपके दो पेपर कराता है, एक महीने के अंदर में आपको रिजल्ट और आंसर की एक्स वाई जेड सब कुछ दे देता है, ठीक है। पहला पेपर अभी आपका जनवरी 2024 में हो गया, दूसरे पेपर की आपको अभी से सब जो भी वैकेंसी वगैरह है वो सब आपको देखने को मिल जाएगी अगस्त में, ठीक है। अगस्त में पेपर होने का मतलब है आप मान के चलिए कि आपको जून जुलाई की तरफ, जून जुलाई की तरफ कहीं ना कहीं फॉर्म देखने को मिल जाएंगे। लेकिन SuperTET की भर्ती पे जब भी कोई सवाल उठता है तो ये कहाँ से आ जाता है कि जो शिक्षक हैं, जो छात्र हैं, उनका अनुपात बराबर है, मतलब शिक्षकों का रिटायरमेंट नहीं हो रहा है, या फिर ये जो के वी एस वाले संविदा की वैकेंसीज निकाल रहे हैं तो जितने भी छात्र हैं ये सारे संविदा ही की तरफ भाग रहे हैं, ये बीस पच्चीस हज़ार रुपये लेकर के खुश हैं। या फिर हमारे इस टॉपिक को इतना ज़्यादा उठाया नहीं जा रहा है, इस पर जो टीचर्स हैं हमारे वो इतना ज़्यादा एक्टिव नहीं है जितना कि पुलिस भर्ती को लेकर के हमने देखने को मिला है कि टीचर्स कितने कितने एक्टिव रहे हैं। अंकित सर वगैरह तो अनशन वक्त पे रहे हैं जिनको एडमिट तक होना पड़ रखा है। लेकिन SuperTET को लेकर के हमारे इतने बड़े बड़े यूट्यूब चैनल्स हैं, इतने बड़े बड़े टीचर हैं, इतना स्टूडेंट है, कोई किसी तरीके का कोई भी प्रोटेस्ट नहीं है। और शायद यही कारण है कि लोग SuperTET को इतना लाइटली ले रहे हैं, कोई वैकेंसी नहीं दे रहे हैं, बच्चों के भविष्य के साथ खिलवाड़ कर रहे हैं। ना जाने कितने बच्चे आने वाले एक आध साल में ओवर एज हो जाएंगे। हम्म इवन अब की बार तो ये था कि चुनाव है तो SuperTET हंड्रेड परसेंट आएगा, बट स्टिल कोई बात नहीं आई उसकी, और जो कुछ भी सामने निकल के आया उसमें उन्होंने कह दिया कि हमारे पास अनुपात बराबर है। जो पुराने शिक्षक हैं क्या उन्हीं को मतलब इनको कंटिन्यू रखना है, कोई रिटायरमेंट वगैरह का कोई प्रोसेस है या एक्स वाई जेड कुछ नहीं है। बिहार हर छः महीने में दो भर्तियां निकाल रहा है, बिहार में ए वी एस की भर्तियां देखने को मिल रही हैं, प्रधान शिक्षक की भर्ती देखने को मिल रही है, ठीक है। ये यहाँ यूपी में कुछ है ही नहीं, या फिर हम लोग इन चीज़ों को इतना ज़्यादा इम्पोर्टेंस नहीं दे रहे हैं कि हमारी बातें भी पुलिस भर्ती परीक्षा की तरह सीएम योगी तक पहुँचें और वो इसके ऊपर कुछ ना कुछ निष्कर्ष निकालें।
या तो फिर हम लोग इन चीज़ों को इतना ज़्यादा लाइटली ले रखे हैं कि ठीक है, जब आएगी तब आएगी, नहीं आएगी तो हम इंटरव्यू दे करके उसमें चले जाएँगे और उतना ही ठीक है हमारे लिए। ये कहीं ना कहीं अपने आप में बहुत नेगेटिव इम्पैक्ट छोड़ रहा है कि मतलब इतने समय से इतना लंबा इंतज़ार के बावजूद भी अभी भी आते हैं मिनिस्टर वगैरह और वो ये कह के चले जाते हैं कि हमारा छात्र और शिक्षक का अनुपात बराबर है तो ये कहीं ना कहीं अपने आप में बहुत ज़्यादा दिल दुखा देने वाली बात है। तो मैं तो आप लोगों से बस यही कहना चाहूँगी कि देखिए आप लोग इसके ऊपर प्लीज़ स्टैंड लीजिए, ठीक है। जो भी आपका हैशटैग वगैरह है, जो भी आपके बड़े बड़े टीचर्स हैं, उन सबसे, स्टूडेंट से, छात्रों से मेरी बस यही रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ SUPERTET को लेकर के भी प्रोटेस्ट करें। इसमें भी हम लोगों को भी मौके की ज़रूरत है। As a student, as a teacher हमें भी जॉब की ज़रूरत है, ठीक है। और ऐसे तो हमारे भविष्य के साथ सिर्फ और सिर्फ खिलवाड़ ही हो रहा है और कुछ नहीं हो रहा है। बाकी आप लोगों का जो भी ओपिनियन हो आप लोग प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। अगर आप लोग मेरी बात से, मेरी राय से सहमत हैं तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में अपना अपना ओपिनियन दें। बाकी देखते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।